नमः शिवाय, जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत और आपका बहुत आभार है। मंत्रों में बहुत शक्ति होती है। मंत्र किसी भी व्यक्ति के जीवन को बना सकते हैं, जीवन में उन्नति कर सकते हैं। जितनी सारी परेशानियों से वे झेल रहे हैं, उन परेशानियों को हम खत्म कर सकते हैं सिर्फ मंत्रों से। तो आइए हम विस्तार से आज जानते हैं कि वो कौन से मंत्र हैं जिन मंत्रों के प्रयोग करने से आप अपने जीवन में कई सारे बदलाव कर सकते हैं और अपने जीवन में वो परिवर्तन जो आप बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहे हैं वो कर सकते हैं। सबसे पहले हम उन जातकों को एड्रेस कर लें कि ये वीडियो कौन से लोग देखें। जैसे पहले तो वो लोग देखें जिनके घर में धन नहीं टिकता है, मतलब पैसे तो बहुत आते हैं लेकिन टिकते नहीं है। दूसरे वो लोग जिनके यहाँ पैसे आते ही नहीं है, टिकना तो दूर और जाना तो दूर, पैसे आते ही नहीं है। और तीसरे वो लोग भी इस विषय को देखकर कि उनके जीवन में परेशानियाँ खत्म होने का नाम लेती नहीं है। एक परेशानी गई, दूसरी आई। जीवन परेशानियों का विषय जरूर है, लेकिन वो परेशानियाँ एक अलग है, लेकिन हम हमारे निजी परेशानियों में इतने उलझे हुए होते हैं कि समझ ही नहीं आता है कि ये क्या हमने ऐसा किया जिसका हमें इतनी सारी चीज़ें लाइफ में ख़राब होती गई। तो वो परेशानी की मैं बात कह रहा हूँ। चौथे वो लोग भी कि जो लोगों को ऐसा लगता है कि हमारी किस्मत और भाग्य बिल्कुल ख़राब है, तो वो लोगों के लिए भी ये वीडियो देखना चाहिए। आज इन चारों तरह के जातकों की हम एक समूचे विषय पर बात करेंगे और आपको वो मंत्र बताएंगे, वो तरीका बताएंगे जिस तरीके से आप अपने ग्रहों को, अपनी कुंडली के जो भी खराब दोष हैं उन दोषों को सही कर सकते हैं, उनके प्रभाव को कम कर सकते हैं और अपने जीवन में एक बदलाव ला सकते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें और अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन पर नंबर चली रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर एक बार बात करें, शायद आपकी किसी समस्या का समाधान एक सकारात्मक तौर पर आपको यहाँ से मिले। पहले वो लोग, आप इस बात को एड्रेस करें कि आपके इष्ट देव कौन है। हर एक जातक के अपने इष्ट देव होते हैं। अब बहुत से जातकों में ये कन्फ्यूजन क्रिएट होता है कि हम तो इन देवी देवताओं को मानते हैं, बचपन से, एक उम्र से या अभी भी जिस भी भगवान से, जिन भी भगवान से, हमारे देवी देवता से हमारा विशेष लगाव है, वो हमारे इष्ट होते हैं। उसमें आप कंफ्यूज ना हो कि आप राम जी को पूछ रहे हैं, क्योंकि ओवरऑल सब एक ही स्वरूप है, एक ही उसका रूप है, अलग-अलग उसके स्वरूप है दोस्तों। तो वो चीज़ आप क्लियर रखें। इस बात को लेकर दिमाग में अप एंड डाउन या इस तरह की नेगेटिविटी क्रिएट नहीं करना है। नहीं है तो मैं अगर आपको निजी तौर पर एक सजेशन दे रहा हूँ कि आप शिव जी को अपने इष्ट मानें। और हाँ, कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपके इष्ट कौन हैं। मैं भी ये जानना चाहता हूँ कि ज़्यादातर जातकों के कौन से देवता इष्ट देव हैं। अब मान लीजिएगा कि आपको सबसे पहले उनका इष्ट को धारण करना होगा। इष्ट को धारण करने से मतलब है कि हमें हमारे इष्ट पता होना चाहिए और उनके प्रति हमारा पूर्ण समर्पण होना चाहिए। हमारा विश्वास जो एक सिस्टम है हमारा, वो सिस्टम पूरा उनको डेडिकेट होना चाहिए। उनके ऊपर आपको अनंत विश्वास होना चाहिए। जब विश्वास आपके पास होगा तो आप उनसे जुड़े हुए जो मंत्र हैं, जैसे ओम नमः शिवाय शिव जी से है, हनुमान जी के लिए सीताराम है। हनुमान जी के लिए आप हनुमान जी का नाम लेंगे तो वो उतने प्रसन्न नहीं होंगे जितने प्रसन्न कि सीताराम लेंगे आप।
वैसे श्री गणेशाय नमः हो गई, जय माँ संतोषी हो गई, माँ जगदम्बे का मंत्र हो गया। तो ये देवी देवताओं के जो अपने मंत्र हैं, अपने मंत्र होने से मतलब है कि जो उनकी आराधना के लिए प्रयोग किए जाते हैं, उनके आह्वान के लिए जप किए जाते हैं, वही मंत्रों को आप अपना गुप्त मंत्र माने। वो कोई भी हो सकता है, कोई सा भी हो सकता है, गायत्री मंत्र हो सकता है, महामृत्युंजय मंत्र हो सकता है, लेकिन उस मंत्र को जपना है। और जपने के साथ साथ एक महत्वपूर्ण चीज़ जो हर एक जातक को करना है कि अगर किसी ज़रूरतमंद की मदद आप करें उस मंत्र जप के साथ, जब आप हेल्प अगर, क्योंकि मंत्र जप जब आप करेंगे तो आप में मदद का जो भाव है ना, वो उमड़ कर बाहर आएगा। ये उसके प्रभाव है कि आप सही जा रहे हैं, आप बहुत हेल्पिंग नेचर के हो गए, आप में बहुत बदलाव आ गया है, समझना आपके जप बहुत सकारात्मक।